Welcome to community debate. मैं हूं आपकी होस्ट Haleema Sadia. Community में कोविड के बाद सूरत हाल क्या है, हमारे बहुत से ऐसे ऐसे लोग, ऐसे हजरात जो कि बहुत आगे बढ़ के community की बहुत सी खदमात करना चाह रहे हैं, community को जोड़ना चाह रहे हैं और मुसलसल जोड़ रहे हैं। उसके साथ साथ वो एक बहुत ही डिफरेंट लेवल पे चाहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर कुछ बेहतरी आए, बहुत से ऐसे काम हों जो ट्रेड की सूरत में किए जाएं और उन सब को जोड़ा जाए ताकि कुछ ना कुछ पॉजिटिव community की एक्टिविटी पॉसिबल हो सके। आज मेरे साथ इसी सिलसिले में कुछ हजरात मौजूद हैं जो community की खदमात बहुत अरसे से कर रहे हैं, लेकिन आज हम चाहते हैं कि वो हमारे साथ शेयर करें कि वो उनकी मुश्किलात क्या हैं और नई सूरत हाल कोविड के बाद जो है उसके अंदर वो कैसा महसूस कर रहे हैं। तो मेरे साथ मौजूद हैं कर्नल नासिर मलिक साहब जो कि फाउंडर हैं पीएससी, और उनके साथ साथ मेरे पास मौजूद हैं मंशा रशीद साहब जो कि सीपीए के प्रेसिडेंट हैं, और उनके साथ साथ मेरे पास मौजूद हैं राशिद जब जब्बार साहब जो कि प्रेसिडेंट हैं पीसीसी के। आज हम उनसे डिटेल में पूछेंगे कि ये सब क्या है और ये किस तरह पॉजिटिवली असरअंदाज हो, हो सकता है और हो रहा है हमारी community के ऊपर। आप सब हजरात को मेरे आज के इस प्रोग्राम में welcome.
बहुत शुक्रिया, thank you
Nasir साहब, आपसे बात शुरू करूंगी। आप बहुत लंबे अरसे से community के साथ जुड़े हुए हैं और बहुत ही शानदार काम कर रहे हैं, लेकिन इसके साथ साथ ये जो आपने PACT Canada Pakistan affiliated chamber of trade जो है इसके ऊपर काम किया है और इसके साथ साथ और किस किस्म की खदमात आप कर रहे हैं?
Thank you very much Haleema ji for giving us this opportunity और special thank to TAG TV. मैं ये बताता चलूँ कि डेफिनेटली जो भी यहाँ आता है, you know Canada is a land of opportunities. यहाँ पे डिफरेंट डायस्पोरा पूरी दुनिया से इकट्ठा हुआ है और जब लोग यहाँ आते हैं तो वो एक दौड़ में लग पड़ते हैं बेटर से बेटरमेंट के लिए, और community तो पीछे रह जाती है। इवन फैमिलीज़ में एक स्ट्रेस आ जाता है, husband is working, wife is working, and even then kids grow up, even in school they go for summer jobs and all that. तो उस पर हमने ये कोशिश की कि community को एक इकट्ठे होने का प्लेटफॉर्म दिया जाए, जिसको हमने शुरू में स्टार्ट लिया। और उसके बाद फिर हमारे बिजनेसमैन जब हमारे साथ जुड़े तो उन्होंने चाहा कि बिज़नेस को भी मौका दिया जाए, तो उसके लिए फिर हमने Canada Pakistan affiliated chamber of trade, जिसका हेडक्वार्टर मॉन्ट्रियल में है, उसका जो टोरंटो चैप्टर है वो हमने उनसे लेके फिर उसको इंडिपेंडेंटली यहाँ पे इस्टेब्लिश किया अपने पाक सर्विसेज केयरिंग community के अंडर ही। तो अल्हम्दुलिल्लाह अब हमें सात साल हो गए हैं पीएससी community को।
और पिछले कोई तीन साल से हम सी पैक टोरंटो जो है उसको मैनेज कर रहे हैं और डेफिनेटली इस सोच के साथ कि एक तो ये जो स्ट्रेस है फैमिली लाइफ में उसको किया जाए और कम करके जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं बिज़नेस की और फिर इंटरनेशनल लेवल पे जाते हुए तमाम कैनेडियन बिजनेसमैन वो बिज़नेस कर सकें अक्रॉस the globe, जिसके लिए हमारी जो बिगेस्ट हेल्प है पीएससी community के प्रेसिडेंट राशिद जब्बार साहब हैं और सी पैक टोरंटो के प्रेसिडेंट मंजा रशीद हैं, जो कि आज मेरे साथ यहाँ मौजूद हैं, ताकि हम आपको एक्सप्लेन कर सकें कि ये कॉन्सेप्ट किस तरह स्टार्ट हुआ और इस वक्त हम किस फेज़ में हैं कोविड में और कोविड में हम आगे क्या प्लान कर रहे हैं ताकि हम community को और बिजनेसेस को दोनों को साथ लेके चल सकें।
चलिए अब आते हैं आपकी तरफ। आप राशिद जब्बार साहब, आप प्रेसिडेंट हैं पाक सर्विसेज केयरिंग community 2013 से 2018, तो ऑपरेशन अभी हो रहा है या ख़त्म हो गया है या इसकी नई कोई?
जी जी। पीएससी के जी। नहीं, ऑपरेशन कंटिन्यूस जी, ऑपरेशन कंटिन्यूस है। और थोड़ा सा मैं इसका बैकग्राउंड बता दूं कि 2013 में कर्नल नासिर ने इनिशिएटिव लिया तो हमने पीएससी को बनाया। तो जैसे सबसे बड़ा इशू जब मैं भी यहाँ पे आया तो ये था कि इंफॉर्मेशन नहीं थी कि क्या करना है, किस तरफ जाना है, घर कहाँ से लेना है और बाकी चीज़ें कहाँ से मिलेंगी। तो हमने सोचा कि एक प्लेटफॉर्म बनाया जाए जो कि ख़ास तौर पे जो नए लोग आ रहे हैं, इवन जब people they are living here उनको भी नहीं पता कि क्या करना है। तो ख़ास तौर पे जो नए लोग आ रहे हैं तो वो हमारे पास आएँ तो हम उनको बता सकें कि क्या क्या फैसिलिटीज़ हम उनको दे सकते हैं और उनकी कैसे हेल्प कर सकते हैं। फिर उसके बाद जो मसला जो यहाँ पे भी लोग हैं उनके पास ये था कि यहाँ पे आ गए हैं, अब नेटवर्किंग नहीं है, आप अपने कल्चर में लोगों के साथ मिल नहीं सकते। तो हमने छोटे छोटे लोगों से ग्रुप से शुरू किया, तो फिर आस्ता आस्ता हमने इसको जब हमारे पास इतना ज़्यादा इसका रिस्पांस आया कि एकदम हमारे पास सौ फैमिलीज़ की मेंबरशिप हो गई। तो पहले तो हम छोटे छोटे एक दूसरे घरों में जाके गेट टुगेदर करते थे, फिर हमें उसके बाद पहला हमने हॉलीडे इन में I remember हमने शुरू किया, वहाँ पे हमने हॉल लिया, तो उससे भी ज़्यादा हो गया था। फिर उन्होंने लोगों ने कहा कि नहीं इसको बड़ी गैदरिंग करें, तो फिर हमने एक community हॉल लिया लेक शोर के ऊपर। तो वहाँ पे हमने कोई जब किया तो उसमें हमने ये कहा कि भाई एक फंक्शन भी करेंगे ताकि लोग एंजॉय कर सके। फिर हमने उनको फूड भी ऑर्गेनाइज़ किया, कुछ हमारे दोस्तों ने मिल के, तो हमने बड़ा उसको रीज़नेबल उस पर करके, तो हमारा ये था कि ढाई तीन सौ बंदे हो जाएंगे जमा, तो वो साढ़े छः सौ बंदे आ गए और पीपल वर स्टैंडिंग बिहाइंड। जो जब लोग दे तो उन्होंने देखा कि इतना अच्छा फंक्शन हो रहा है, तो उन्होंने अपने दोस्तों को भी कॉल किया। तो अल्लाह का शुक्र है हमने सब लोगों को खाना भी दिया और people they were very happy कि यार ये बड़ा अच्छा एक हो गया। तो बेसिकली पीएससी का मतलब यही है कि भाई हम लोगों को वो फैसिलिटी दे सकें कि जिसको यहाँ पे आके लेना बड़ा मुश्किल होता है, अपनी नेटवर्किंग कर सकें। जो हमारे सीनियर्स हैं उनको बड़ा मसला होता था। अब हमने हमारा ऑफिस था वन टू वन टू डंडास पे, तो वहाँ पे हमने एक टाइम रखा हुआ था चार से छः बजे तक, वहाँ पे सीनियर आएँ, अपना आके अपना गेमें खेलें, ताश खेलें, कैरम बोर्ड खेलें, लूडो खेलें, एंड जो भी एक्टिविटी थी। प्लस हम ये भी करते थे कि बीच बीच में हम एक क्लास उनको बताते थे कि सबसे बड़ा मसला जो सीनियर्स का होता है कि अपने ये मोबाइल और लैपटॉप को इस्तेमाल करना नहीं आता, तो उनको बताते थे भाई आप डिफरेंट, अब उनके पास तो टाइम है तो उन्होंने फेसबुक, व्हाट्सएप या इस किस्म के दूसरे जो है उन पर जाके अपना टाइम गुजारना है, तो उनको कैसे इस्तेमाल करना है। तो इस बात पे वो सीनियर बड़े खुश होते थे और और लोग भी आते यार हमें ये पता चलेगा, वरना तो सब यही कहते यार ये इसको कैसे लगाना है, ये यहाँ पे पोस्ट कैसे करना है, यार इसको या वापस हमने कॉपी कैसे करना है। तो इस पर बहुत ज़्यादा उनको अच्छा। फिर दूसरी बात है जब सीनियर घर पे बैठे हुए हैं तो उनको पता होता है हम जाएंगे वहाँ पे और भी कुछ लोग मिलेंगे हमारे, तो उन्हीं के एज के लोग होते हैं, आते हैं अपने एक दूसरे के साथ दुख दर्द खुशी गमी शेयर करते हैं, तो वहाँ पर उनकी दोस्ती बन गई, तो पीपल आर वेरी हैप्पी। फिर उसके बाद अब ये कोरोना का एक सिलसिला शुरू हो गया, तो अब ये एक ऐसा चीज़ आ गई कि जिसको हमने उसको अवॉइड करना था कि भाई गवर्नमेंट की गाइडलाइन थी और जो कि हमारे लिए भी बेहतर और पब्लिक के लिए बेहतर था कि हम उसको फ़िलहाल उस एक्टिविटी को रोक दें, और हमने उसको फिर एक्टिविटी को रोक दिया। फिर जब दोबारा गवर्नमेंट ने अलाउ करना शुरू किया तो हमने स्ट्रिक्टली जो गवर्नमेंट की गाइडलाइन है उसको फॉलो करना है कि सोशल डिस्टेंसिंग करनी है, मास्क पहन के आना है और ग्लव्स का इस्तेमाल करना है। मिनिमम जो लोग हैं जो इतने एक जगह पे अलाउड हैं उससे ज़्यादा लोग ना आएँ। तो people they want to come. लेकिन मैं यही कहता हूँ कि देखें ये कोविड को अगर हम गाइडलाइन को फॉलो करेंगे, मास्क पहनेंगे किसी को जाते हुए और पूरी गाइडलाइन को अपनी सैनिटाइज़र इस्तेमाल करेंगे और बाहर जब भी हम मॉल में जाएं, होटल में जाएं, किसी घर जाएं या किसी भी जगह पे जाएं तो मास्क का इस्तेमाल करें। जितनी जल्दी ये ख़त्म होगा उतनी जल्दी हम ज़्यादा अपनी ज़िंदगी को एंजॉय कर सकेंगे। अभी तो बड़े रिस्ट्रिक्ट हो गए। I understand कि people are sitting at home and they are tired and they want to go out, but they have to be more patient. ये सारी सब्र की गेम है, इसमें थोड़ा सा सब्र करें और इसको गाइडलाइन को फॉलो करें तो आप अपने आप को भी बचाएंगे और दूसरे लोगों को भी बचाएंगे। जब आप दूसरे लोगों को बचाएंगे तो ये जल्दी से काबू में आएगा, क्योंकि साइकिल हाँ
और इसका साइकिल ख़त्म हो जाता है ना, साइकिल ख़त्म होगा तो रिकवरी की तरफ राइट।
रिकवरी रिकवरी आएगी। तो इस तरह कोशिश करें। अभी हमने एक नया ऑफिस बना रहे हैं, वहाँ पे हम लोगों को इनवाइट करेंगे कि भाई आप आएँ, लेकिन कोविड की जो भी गाइडलाइन है उसको स्ट्रिक्टली फॉलो करेंगे। अभी भी हमने छोटी छोटी गैदरिंग शुरू की हुई है, लेकिन वो हम हमारी कोशिश यही है कि भाई कोविड में थोड़ा बहुत एक इनिशिएटिव लोगों को मिल जाए कि यार हम इसमें थोड़ा सा मिल के लोग आ सकें, लेकिन हमने उसमें स्ट्रिक्टली ये है कि भाई आपने कोविड की गाइडलाइन को फॉलो करना है, सैनिटाइज़र भी रखते हैं, मास्क भी रखते हैं, ग्लव्स भी होते हैं, जो आएगा उसको प्रॉपर फॉलो करके वो हमारे साथ आए, हम उससे बातचीत करें।
तो आपका यूथ एम्पावरमेंट स्ट्रक्चर और जो आपका सर्विसेज और जो कल्चर एक्टिविटीज़ हैं, इन सर्विसेज पे भी थोड़ा सा आप टच बेस कर दीजिए कि
जी, यूथ के लिए देखें यहाँ पे जो सब मसला कि यूथ जो हमारी है, हम उसको क्या करते थे कि लेके आते थे अपने प्रोग्राम में। जब हमने प्रोग्राम शुरू किए तो पहले तो घरों पे करते थे, फिर आस्ता आस्ता करके हमने हॉल करना शुरू कर दिया। अब हम जो यूथ हमारे जितने भी बंदे थे, हम उनको बच्चों को लेके आते थे और उनसे परफॉर्मेंस करवाते थे। तो जब वो पर, आप बच्चे जब परफॉर्म करते हैं तो उनका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता है। और कैसे कई ऐसे लोग बच्चे थे जो कि स्कूल में बड़े शाय थे, हमने उनको कहा लेके, हमने उनको इनकरेज किया। मुझे याद है पहली दफ़ा बच्चा स्टेज पे जाता नहीं था तो हम ज़बरदस्ती हाथ पकड़ के लेके गए, वो कह रहा नहीं नहीं, और फिर वही बच्चा अपने स्कूल में उसे प्राइज़ विन किया। तो ये ये यूथ के लिए ये बड़ा ये था कि हम उनको इनकरेज करते थे, आएँ गेमें खेलें, आएँ स्टेज पे परफॉर्मेंस करें, आएँ स्पीच दें। तो जब आजकल देखिए जो ज़माना है वो ये है कि वही दुनिया में जो बड़े भी होते हैं बच्चे कामयाब हैं, जो प्रेजेंटेशन दे सकें, जो ऑडियंस से बात कर सकें, जो लोगों से बात कर सकें। तो ये शायनस हम कहते हैं ये ये ख़त्म करेंगे बच्चों में। तो इस तरह फिर दूसरी बात है कि हम वो एक्टिविटी उनमें इन्वॉल्व करते हैं जिससे वो कुछ सीख सकें। तो इस तरह आस्ता आस्ता करके बच्चों को इन्वॉल्व करते थे। इस तरह कल्चरल एक्टिविटी की बात करते हैं तो कल्चरल एक्टिविटी में ये तक हमने जो भी हमारी, जैसे सबसे पहले हमने जो किया था उसमें हमने वो मेहंदी का एक रखा था और उसमें और इस किस्म की एक्टिविटी रखी थी, तो लोगों को बड़ा पसंद आया कि हमारे कल्चर की मेहंदी, क्योंकि बड़ा टची होता है, सब लोग चाहते हैं कि भाई ये हमारा कल्चर है, तो लोग दे वो ऑलवेज हमें कहते हैं कि हर फंक्शन में ये ज़रूर रखें।
ढोल की
इट इज़ नॉट पॉसिबल कि भाई हर फंक्शन में हम रख सकें, लेकिन हम इस तरह की मेहंदी की फंक्शन हैं और इस तरह के दूसरे कल्चरल एक्टिविटीज़ हैं हमारे जो हम उसको अपने
स्पेशल डे इवेंट्स होते हैं, उसके साथ साथ आपके
हाँ।
कनाडा डे
कनाडा डे है, पाकिस्तान डे है, हाँ।
सेलिब्रेशंस होती हैं बहुत सारी, उनको आप सेलिब्रेट करके उसके साथ बेसिकली आप इंटीग्रेशन के साथ साथ ब्रिजिंग करने की कोशिश कर रहे हैं, न्यू कमर्स, ओल्ड पीपल, उनको टेक्नोलॉजी फ्रेंडली करना और उसके साथ साथ यूथ में सेल्फ एस्टीम बिल्ड करना, they are all very positive.
Eid के ख़ास तौर पे ईद के दिनों में ना, तो जब ईद आती थी तो हर लोग चाहते थे भाई कपड़े वपड़े पहन के जाएं, लोगों से मिलें। तो हम दोनों ईदों पे ज़रूर फंक्शन करते थे ताकि एक ईद का रंग हो, वहाँ पे लोग आएँ, अपने खानों को एंजॉय करें, अपने कल्चर को एंजॉय करें, एक दूसरे से बात करें। और सबसे बड़ा मैं कहता हूँ जो जो लोगों को बेनिफिट हुआ है इससे कि लोग आके एक दूसरे से मिलें अपने ही लोगों के साथ, अपने कल्चर के लोगों के साथ। अब उनका जो जॉइंट, एक तो जिस जिसका जहन जिसके साथ मिल गया उसके साथ दोस्तियाँ हो गई, प्लस उनको बातचीत करने में हर आदमी को बात करने के लिए कोई दूसरा कंपेनियन चाहिए, तो वो चीज़ें उनको अवेलेबल हो गई, तो इससे बड़ा फ़ायदा हुआ है मैं समझता हूँ लोगों को।
नेटवर्किंग।
अब आपकी तरफ आते हैं मंशा रशीद साहब। सी पी ए सी, मैं इसको पैक नहीं, सी पैक नहीं बोलूँगी इसलिए कि फ़ॉरेन व्यूअर्स जो हैं उनका ख्याल किसी और तरफ जाएगा। तो आप प्लीज़ इसको बताइए एक दफ़ा हमारे व्यूअर्स को कि ट्रेड के हवाले से, क्योंकि इस वक्त दुनिया भर में इकॉनमी बहुत बड़ा एक इशू है और उसके साथ साथ ख़ास तौर पे जो पाकिस्तानी community है वो काफ़ी परेशान है, तो आप इस हवाले से हमारे साथ क्या शेयर करेंगे आज?
अस्सलाम सबसे पहले तो और बहुत शुक्रिया हलीमा आपका कि आपने हमें इंटरव्यू के बुलाया और टैग TAG TV का बहुत शुक्रिया। अच्छा सी पैक जो है ये Canada Pakistan affiliation chamber of commerce तो इसको सी पैक बनता है इससे। तो ये इसके लिए इस ये सी पैक पे जाने से पहले मैं थोड़ी सी इसकी बैकग्राउंड में जाऊँगा, ये कहाँ से शुरू हुआ। ये जिस तरह पीएससी राशिद भाई ने बताया कि एक पीएससी हमने पाकिस्तान community सर्विसेज शुरू की, ये एक छोटे से ग्रुप ने शुरू की और वहाँ पे हम लोगों ने फैमिलीज़ को गैदरिंग करना शुरू किया। जैसे फैमिली को गैदरिंग करना शुरू किया तो वहाँ पे एक नेटवर्किंग शुरू हुई। नेटवर्किंग जब शुरू हुई तो उसमें एक बड़ा पॉजिटिव एस्पेक्ट आया, फैमिलीज़ मिल रही हैं और ऑब्वियसली ज़्यादा लोग तो यहाँ पे या तो बिजनेस मैन हैं या जॉब करते हैं। फिर ये हुआ कि यार कि इन लोगों के अंदर कुछ न्यू कमर भी आए, न्यू कमर भी आए तो उनकी एक अपनी प्रॉब्लम थी और हाँ साथ में मुझे भी इक्कीस साल हो गए यहाँ पे, तो मैंने भी जो प्रॉब्लमें शुरू में देखी तो उन प्रॉब्लम्स को किस उसको ओवरकम कर रहा था और ये हमें एक प्लेटफॉर्म मिल गया। फिर 2017 के अंदर चंद बिजनेसमैनों ने मिल के एक मॉन्ट्रियल से ये काम शुरू हुआ। हाई बुखारी साहब ने ये काम शुरू किया जिसके फाउंडर वो थे और कर्नल नासिर साहब चेयरमैन थे और इसका को चेयरमैन ज़हीर खान साहब थे। इन्होंने एक फाउंडेशन शुरू किया, वहाँ से एक कंपनी फॉर्म की जिसका नाम सी पैक्ट रखा गया, जिसका प्लेटफॉर्म का मकसद ये था कि हम यहाँ पे पाकिस्तानी बिजनेसेस जो पाकिस्तान में है और यहाँ से जो भी बंदा पाकिस्तान के साथ बिज़नेस करना चाहता है उनको और जो पाकिस्तानी बिजनेसेस यहाँ पे हैं उन्हें किस तरह फैसिलिटेट किया जा सकता है। तो ये प्लेटफॉर्म वहाँ से आगाज़ किया गया। फिर यहाँ पे एक चैप्टर, इसके दो चैप्टर्स बने। एक चैप्टर हमने ऑटवा में बनाया जो कि लोकल वहाँ पे community, क्योंकि अंटारियो बहुत बड़ा था। एक हमने टोरंटो में बनाया, तो जिसको टोरंटो का टोरंटो का जो चैप्टर है उसको मैं देख रहा हूँ। इसमें ये इसका इसके अगराज़ मकासद ये थे कि हम किस तरह से होमलैंड को फ़ायदा पहुँचा सकते हैं, फैसिलिटेट कर सकते हैं और लोगों को, यहाँ के लोगों को कि जो लोग यहाँ पे आते हैं, न्यू कमर आते हैं, जब तक उन्हें का, काम की समझ आती है कि यहाँ पे हुआ क्या, तब तक उनकी पॉकेट एम्प्टी हो जाती है कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। फिर हम लोगों ने लोगों को ये यहाँ से जो हमारा यहाँ से हमने शुरू किया तो इससे ये बेनिफिट काफ़ी अच्छा रिस्पांस आना शुरू हो गया, लोग आने शुरू हो गए। हमने मेंबरशिप शुरू की। मैं फिर 2018 में हमने मेंबरशिप खोली। पहले मेंबरशिप फ्री थी, फिर मेंबरशिप पेड हो गई। फिर हम लोगों ने 2019 के अंदर जितने अच्छे बिजनेसेस हो रहे थे कनाडा के अंदर, अंटारियो के अंदर, उनका एक अवार्ड करवाया। अवार्ड में भी हमें बहुत अच्छा पॉजिटिव रिस्पांस मिला और उसमें क्या ये हुआ कि लोगों को भी नेटवर्किंग का चांस मिल गया कि जिसमें हम ब्रोकर्स भी आ गए, रियल स्टेट एजेंट भी आ गए, डॉक्टर्स भी आ गए, इंजीनियर्स भी आ गए, समझे community के जिस भी लेवल, हैंडीमैन्स भी आ गए, जिस जिस तबके तबके से लोग तल्लक रखते थे वो सारे आते गए, क्योंकि वो ऑलरेडी पीएससी के प्लेटफॉर्म पे हमारे पास ऑलरेडी वो फैमिलीज़ थी और उन्हें एक और चीज़ चाहिए थी कि एक पीएससी का एक हमारा घरेलू माहौल बना हुआ था, एक फैमिलीज़ की तरह बना हुआ था और उसके साथ में हमने एक बिज़नेस का भी शुरू कर दिया था कि ये बिज़नेस और इसको फ्लोरिश कर सके।
तो इससे लोगों को बेनिफिट हुआ कि लोगों को ये भी पता चला कि हम ये बिज़नेस करना चाहिए, ये बिज़नेस करने से पहले किससे पूछ लेना चाहिए। सी पैक्ट का काम क्या था कि C pact free of cost ये सर्विस प्रोवाइड करता था। आप कोई बिज़नेस करना चाहते हो, उसके साथ आप हमारे साथ एक अपॉइंटमेंट करते लेते हो, अपॉइंटमेंट के बाद हम आपके साथ डिस्कस करते हैं। उसके अंदर आपको बताते हैं कि ये बिज़नेस फिजिबल है, इसके अंदर रिस्क कितना है, या फिर हम आपको बिज़नेस कंसल्टेंट के पास रेफ़र कर देंगे। ठीक है, किसी को लॉयर चाहिए तो हमारे पास, हमारे प्लेटफॉर्म पे लॉयर्स भी हैं, तो हम उनको लॉयर्स, इंश्योरेंस चाहिए, कोई चीज़ भी चाहिए तो वो चीज़ प्रोवाइड करते थे। ये काफ़ी अच्छा चल रहा था। तो उसके बाद हमने पाकिस्तानी पाकिस्तान सफारत खाना हमें काफ़ी इसमें हेल्प कर रहा था और हमारा प्रोग्राम भी था कि हम दिसंबर जो है ना इस साल दिसंबर में पाकिस्तान में एक्सपो में जाएँ कराची में, ताकि यहाँ से बिजनेसमैन, अच्छे बिजनेसमैन को ले जाके पाकिस्तान ले लेके जाएँ और वहाँ पे उनका इंट्रोडक्शन कराएं। लेकिन अभी अनफॉर्चुनेटली कोविड नाइन्टीन हो गया। अभी कोविड नाइन्टीन हुआ तो समझे कि अभी सारे बिजनेस स्ट्रगल करने शुरू हो गए। बिज़नेस जब स्ट्रगल करता है तो बिज़नेस के लिए एक ऑल्टरनेटिव देखा जाता है कि अभी इसको आप बिज़नेस तो फिज़िकल तो आप नहीं कर सकते, ऑफिस में ऑफिस बंद हो गए, हर चीज़ बंद हो गई, अब इसको काम काम तो करना है। तो इसके लिए इलेक्ट्रॉनिक टेक्नोलॉजी, कितनी टेक्नोलॉजी, कॉमर्स का कितना बेनिफिट इसमें आ जाएगा, आपकी मीटिंग्स किस तरह हो जाएंगी, आपको ट्रैवलिंग टाइम कम हो जाएगा, ताकि प्रोडक्टिविटी हो भी हो सके और पाकिस्तान ट्रैवल किए बगैर आप दुनिया पूरी से कनेक्ट होकर बिज़नेस किस तरह कर सके। फिर हम लोगों ने इसके ऊपर टेक्नोलॉजी के ऊपर भी स्टडी की और हमारे पास वो प्लेटफॉर्म भी आया और हम लोगों को एडवाइस कर रहे हैं कि यार कि आप इस तरीके से ये काम कर सकते हो, आप इस तरीके से ये काम कर सकती हो। उसमें भी हम लोगों की मदद कर रहे हैं। और गवर्नमेंट का जो गवर्नमेंट जो सिस्टम जो, जो हेल्प दे रही है उसके लिए भी हम लोगों को बता रहे हैं कि इस तरह की हेल्प अवेलेबल है गवर्नमेंट से।
सो बेसिकली आप community अवेयरनेस डेवलप कर रहे हैं कि वो किस तरह सक्सेसफुल हो सकते हैं एक नई सोसाइटी में जिसका वो मेंबर बनते हैं, उसमें आके वो किन किन चैनल्स को एक्सप्लोर करके कर सकते हैं, जिसमें ये सोशलाइजेशन भी हो जाती है, जिससे आपका थोड़ा सा डेवलप होता है, नेटवर्किंग
जी। बिल्कुल। हम्म बिल जी जी।
जी।
जी जी।
होती है और ये सब। चलिए, अब हम इन सब बातों से तो ये लगता है कि वो व्यूअर्स जो कि देख रहे हैं इस वक्त वो आपसे कांटेक्ट कर सकते हैं और आप उनको गाइड कर सकते हैं।
जी।
तो उसके लिए क्या, क्योंकि कोविड के बाद ख़ास तौर पे दुनिया बिल्कुल बदल गई है और हर चीज़ टेक्नोलॉजी बेस्ड हो गई है, तो क्या आपका कोई वेबसाइट है, क्या आपका कोई कोई कांटेक्ट नंबर है, मेंबरशिप का कोई तरीका है, किस तरह लोग आपसे राब्ता कर सकते हैं?
जी जी। जी जी। हम्म जी जी।
हमारी दो वेबसाइट्स हैं, एक P S C community dot com है, उस पर आपको हमारे सारे जो लिंक्स मिल जाएंगे। आप ईमेल कर सकते हैं, आप हमें फ़ोन कर सकते हैं और व्हाट्सएप पे भी हम मौजूद हैं। आप किसी से पूछ के हमें व्हाट्सएप मैसेज कर दें, will get connected. और P S C community dot com जो है, हम उसमें अभी थोड़ी इम्प्रूवमेंट्स कर रहे हैं कि हमारे जितने भी मेंबर्स हैं वो ख़ुद लॉग इन कर सकें और अपना कोई सजेशन देना चाहें, इंटरएक्टिव ड्यू टू कोविड नाइन्टीन हम उसको बेस्ट पॉसिबल डेवलप कर रहे हैं। इसी तरह जो हमारी सी पैक्ट एक मेन है C pact dot C A हमारी वेबसाइट ऑलरेडी एग्जिस्टिंग है, हम नई डेवलप करें C pact Toronto dot com C pact Toronto dot com सब सुन लें, ये भी अपलोड होने वाली है। इसमें भी ये सारी फैसिलिटीज़ अवेलेबल होंगी। आप अपना सिर्फ नाम लिख दें और हमारे जो है मेंबर्स खुद आपको कांटेक्ट कर लेंगे। हमारे जो सेक्रेटरी हैं, एडिशनल सेक्रेटरी हैं, जो हमारे डायरेक्टर्स हैं, वो वॉलंटरली काम कर रहे हैं और वो इसीलिए उनको हम ये ओहदे दिए हैं, वो इलेक्ट होके आए हैं ताकि वो community को वॉलंटरली सर्विस दें उनको। जैसे राशिद भाई ने और मंशा भाई ने बताया कि हम फ्री गाइड करते हैं हर नए आने वाले को, और जो एग्जिस्टिंग बिजनेसेस हैं वो अगर हमें ज्वाइन करते हैं तो हम इसके अलावा हम अपना नया ऑफिस खोलने जा रहे हैं इंशाल्लाह फर्स्ट अक्टूबर से, वो भी इफेक्टिव होगा। Five two six six General Road पे यूनिट सिक्स है, आप किसी वक्त भी विजिट कर सकते हैं। उसमें हम स्पेशली एवरी थर्सडे को स्पेशल जो वर्कशॉप्स और वेबिनार्स करेंगे, जिसमें जिस किस्म की जो हमें फीडबैक मिलेगा हमारे मेंबर्स से, वो उसको उसके मुताबिक हम लेक्चर्स और मीटिंग्स भी करवाएंगे। तो
एक दफ़ा प्लीज़ रिपीट कर दीजिएगा एड्रेस और फ़ोन नंबर।
जी एड्रेस जो है हमारे ऑफिस का, जो नया ऑफिस हम मिसिसागा में खोल रहे हैं वो five two six six General Road Mississauga है, यूनिट सिक्स। और उसकी जो पीएससी की वेबसाइट है P S C community dot com और सी पैक टोरंटो की वेबसाइट है C P A C T Toronto dot com. इस पे आप कभी भी लॉग इन कर सकते हैं, अपना मैसेज भेज सकते हैं, कॉन्टैक्ट अस के फॉर्म फिल करके। आप सिर्फ अपना नाम और नंबर लिख दें, बेशक सारी डिटेल्स ना लिखें, will get back to you. ये हमारा आपसे कमिटमेंट है और हमारे प्रेसिडेंट इसी चीज़ पे काम कर रहे हैं। इसके बारे में मज़ीद राशिद भाई भी बता सकते हैं कि अभी पीएससी के आगे क्या आने वाला है।
जी जी। आ, आगे जाके बस अभी ये कोरोना की वजह से थोड़ा सा हम अपनी एक्टिविटी को थोड़ा कम किया, लेकिन आस्ता आस्ता छोटी छोटी गैदरिंग के अंदर हम दोबारा इसको एक्टिवेट कर रहे हैं। और उसमें ये हुआ कि छोटे छोटे ग्रुप्स के साथ हम अपने जो हम हमारा जो सबसे ज़्यादा कामयाब एक वो भी बड़ा हिट हो गया था वन डिश पार्टी, तो people they love to do that one.
हाँ जी।
तो उसमें एक ये हुआ कि आप सिलेक्टेड थोड़ी सी लोगों को बुलाएंगे, तो वो दोबारा हमने शुरू कर ही दिया ऑलमोस्ट। और लेकिन हमारी कोशिश यही कि कम से कम लोग लेके आएँ, जो जितने अलाउ है उसको हम एक्सीड ना करें, क्योंकि हर ये बात याद रखें कि हमने कोरोना कोई गाइडलाइन को, जो गवर्नमेंट की गाइडलाइन है कोरोना को फाइट करने के लिए, वो ज़रूर फॉलो करनी। तो अब कुछ लोग नाराज़ हो जाते हैं कि यार हमें आपने पहले कहा था कि हम आने देंगे, अब आप कह रहे हैं नहीं, तो हमारी मजबूरी है, मतलब we we love everyone, सब लोग हमारी फैमिली की तरह हैं, लेकिन मजबूरी ये है कि हमारी रिस्ट्रिक्शन है, तो हम उसको हर हाल में फॉलो करना है। तो मैं दोबारा वही कोरोना के लिए बात करूँगा कि सी ओ वी डी की जो गवर्नमेंट की गाइडलाइन वो हमने फॉलो करनी है। तो अगर किसी वजह से किसी मेंबर को हम कहते हैं कि यार आपको कम कर, तो हम उसको अगले दफ़ा में चांस देते हैं।
मैं इसी तरफ आने वाली थी कि दुनिया जो है वो 2020 कोविड के बाद बदल गया है और अब न्यू नॉर्म, इसके लिए बहुत ज़्यादा मीडिया के ऊपर वर्ड यूज़ होता है कि न्यू नॉर्मल न्यू नॉर्मल क्या है?
जी जी।
तो ये न्यू नॉर्मल यही है कि जिसके अंदर आप छोटे छोटे वो रखते हैं। आपसे मैं बात करूंगी बिज़नेस के हवाले से कि डिजिटल वर्ल्ड में कन्वर्ट हो चुका है हर चीज़ बिज़नेस से लेकर अब आपको फिज़िकली किसी भी जगह पे प्रेजेंट होने की ज़रूरत नहीं है उसके बगैर ही मिनटों में काम हो जाता है।
जी। जी जी। बिल्कुल।
तो आप क्या समझते हैं community business community में ये बात कितनी how much people are aware of this fact and how much they are active towards that
देखिए कनाडा में ज़्यादातर जो लोग हैं वो ऑलरेडी अच्छे एजुकेटेड लोग आए हैं जो पाकिस्तान से माइग्रेट करके आए क्रीम आई है जो कनाडा से पाकिस्तान माइग्रेट करके आई है वो वेल एजुकेटेड है। They are well aware of digital and people they are already because whoever is using the Facebook WhatsApp all these things so they are already in kind of platform in digital और हम लोग अपने सी पैक के प्लेटफॉर्म से ये कर रहे हैं कि हम लोग वहाँ पे भी एक तो फ्री मेंबरशिप कोविड नाइन्टीन के अंदर हम लोग फ्री मेंबरशिप ऑफ़र कर रहे हैं। दूसरा हम लोग जूम की मीटिंग्स हमारा जो वेबसाइट के ऊपर है वो हम लोग इनकॉपरेट करने जा रहे हैं ताकि हम सारे कोई भी बंदा अपना ऑफिस छोड़ के ना आए। डायरेक्टर्स हैं मेंबर्स हैं वो हम लोग किसी टाइम भी एक टाइम एक लिंक भेज देंगे सबको। उससे ये होगा कि वो इस इसी के ऊपर हम डिफरेंट सेमिनार्स करेंगे बताएंगे कि ई कॉमर्स किस तरह की जा सकती है कि आपको घर छोड़े बगैर आप आराम से घर से बैठ के किसी भी हालात में आराम से आप बिज़नेस कर सकते हो। इसी तरह मीटिंग्स भी कर सकते हो। ये सारी चीज़ों के ऊपर हम लोग ये जब जो हमारा नया ऑफिस शुरू होने जा रहा है यहाँ पे हम लोग सेमिनार्स किया करेंगे डिफरेंट स्पीकर्स बुलाया करेंगे ताकि वो community के अंदर ये फर्दर अवेयरनेस जो जितनी अप अपकमिंग डिजिटल में जितनी भी टेक्नोलॉजिकल चेंजेस आ रही हैं और जो कि एक न्यू नॉर्म है जैसा हमने पहले कहा कि ये न्यू नॉर्म है और इसमें यही है कि डिजिटली और इसमें एक बेनिफिट भी है कि आपका ट्रैवलिंग टाइम बच जाता है और बहुत से लोग इस जो है ना एक्सक्यूज़ एक्सक्यूज़ भी ख़त्म हो जाता है दूसरा लफ्ज़ में देखा जाए एक्सक्यूज़ भी ख़त्म हो जाता है कि यार मैं ये हो गया ट्रैफिक बहुत ज़्यादा थी। आप घर में बैठे हुए पाँच मिनट पंद्रह मिनट की मीटिंग है पंद्रह मिनट की मीटिंग आपने जूम पे कर ली है और उसमें प्रोडक्टिव क्योंकि हम लोग ख़ुद भी ये पिछले छः महीने से यही काम कर रहे हैं तो मैंने उसमें देखा दो बेनिफिट हैं। एक तो इकनॉमिकल बेनिफिट है दूसरा ये है कि प्रोडक्टिविटी बहुत ज़्यादा है कि मैं कल करने वाला काम कहता हूँ आज ही कर लूँ क्योंकि उसमें मुझे पता कि अगला बंदा मुझे जूम पे मिल जाएगा। तो ये टेक्नोलॉजी के ऊपर है और बाकी भी इंशाल्लाह हम करते रहेंगे।
quick फास्ट हो गया।
मैं इसमें सिर्फ अगर इजाज़त दें ये ऐड करना चाहूँगा कि ये जो हम अभी वेबसाइट दोबारा लॉन्च करने लगे हैं C PAC Toronto dot com या P S C community dot com है, ये इंटरेक्टिव होने के साथ साथ ये Twitter पे Facebook से इंटरेक्टिव होंगी और प्लस हम इसमें ब्लॉग्स दे रहे हैं।
सॉरी जी।
हर बिजनेस के लिए सेपरेट ब्लॉग होगा, आप अपना ऐड भी लगा सकते हैं और इंटरेक्ट कर सकते हैं। कोई क्वेश्चन है उसमें बेस्ट पॉसिबल आप जो है उसमें आपको व्यूज़ मिल जाएंगे, एडवाइस मिल जाएगी घर बैठे हुए। तो that is what Covid.
What तो आपकी तरफ आऊँगी राशिद जब्बार साहब। आपके सीनियर केयर्स Help newcomers, youth empowerment और कल्चर, इन चारों के अंदर uh, जो um, हमारा इलेक्ट्रॉनिकल मीडिया है या हमारी जो डिजिटल वर्ल्ड है, इसका बहुत अहम किरदार है। तो आप क्या समझते हैं, क्या हम इतने फ्यूचरिस्टिक हो रहे हैं या हमने इसको एक्सेप्ट किया है अभी, या हम अपनी रोज़मर्रा की उसके अंदर कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ कर रहे हैं जो ऑनलाइन हों और वो उस कनेक्टिविटी का को पॉसिबल करें?
ये ये बहुत बड़ा चैलेंज है कि आदमी को एक मैनुअल गैदरिंग हो रही है, उसको डिजिटल पे ले जाना, इलेक्ट्रॉनिक्स पे ले जाना, तो लोगों को अवेयरनेस देनी पड़ेगी। अभी लोग उस तरफ अपने मेंटली प्रिपेयर्ड नहीं है कि एक बंदे को आदत पड़ी कि उसे किसी से जाके बात करनी, अब उसको कहेंगे आपसे जूम पे बात कर लें। बिजनेस यस, वहाँ पे एक इंडिविजुअल इंटरेस्ट है वो कर सकते हैं, लेकिन social gathering it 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 is difficult. तो लोगों को एजुकेट करना पड़ेगा। अब वो हाँ, अगर वैक्सीन आ गई, ये कोविड ख़त्म हो गया, then we can start it. अगर ये चलता रहा कि जैसे लोग बात करेंगे कोविड के साथ जीना है, तो then we have to जीना होगा डिजिटल मार्केट के साथ। तो वो अब लोगों को अवेयरनेस हम दे रहे हैं। जैसे हमने बात की कि जिस तरह सी पैक की डिजिटल और सारी मीटिंग होगी, इस तरह हम पी एस सी में भी जो हमारी मीटिंग होगी वो भी हम जाके सारी जूम से या और जिस तरीके से भी होगी उस पर लोग इन्वाइट करेंगे, उसी तरीके से करेंगे। तो आस्ता आस्ता फिर लोगों को ये अवेयरनेस देंगे कि यार चलो और कुछ तो एक मीडिया पे बैठ के एक गपशप कर लो, दस बारह बंदे मिल जाओ, सोशलाइजेशन, हाँ
सोशलाइजेशन का एक नया तरीका है, न्यू
जी जी
जी
हाँ
इन्वेंशन है, जिसमें कि आप बजाय इसके कि आप एक्सक्लूडेड होके डिप्रेस्ड फील करें, हाँ।
जी जी।
आप किसी के साथ अपने आप अपने व्यूज़ को शेयर कर लें, एक दूसरे के साथ बैठ जाएं। आपके साथ आपकी तरफ आऊँगी मलिक साहब, आप ये बताइए कि अब आपके फ्यूचर में क्या प्लान्स हैं, आप क्या देखते हैं कि आपकी ये जो पूरी पीएससी की जो भी सर्विसेज हैं इसके अंदर, इस ये तो अम्ब्रेला हो गई ना, इसके अंदर तो बहुत सारा काम है, तो अब कोविड नाइन्टीन के बाद इसका क्या फ्यूचर है?
जी अल्हम्दुलिल्लाह, इसमें सबसे पहले जो मैं हमेशा कहता हूँ क्लियर कर दूँ कि हमारा कोई पॉलिटिकल या रिलीजियस एजेंडा नहीं है, सिर्फ community एजेंडा है और बिजनेस एजेंडा है, जिसमें हम चाहते हैं कि community की वेलफेयर हो। उसमें हम जितने भी community के इवन चैरिटी प्रोग्राम्स होते हैं उसमें भी हम ऑलरेडी पार्टिसिपेट कर रहे हैं, बट गोइंग फॉरवर्ड हम इसको ज़्यादा मुनज़्ज़म तरीके से करेंगे। और जितने भी ये जो सोशल गैदरिंग्स हैं, वर्चुअल हों या फिज़िकल हों, जितनी हमें गवर्नमेंट इजाज़त देगी उस लेवल पे हम सिटी वाइज इसको करेंगे, ताकि हर सिटी में जो पार्टिसिपेशन है वो एक कायम रहे और उसको हम ऑनलाइन सबको दिखाएंगे, ताकि जो लोग जितनी परमिशन, टेन लोगों की परमिशन है, जैसे आजकल दस लोग आए तो बाकी लोग उसमें पार्टिसिपेट कर सके, और इसी तरह virtually they would feel part of that बस। और इसी तरह जब हम बिजनेस की तरफ आते हैं तो बिजनेस में जैसे मैंने जिक्र किया कि हम ब्लॉग्स बना देंगे, स्पेशलिस्ट बुलाएंगे और वो एडवर्टाइज करेंगे, तो आप देखेंगे कि आई फोर सी के जो हमारा ये जो दोनों फोरम है, पीएससी community और सी pack Toronto, they will have maximum participation के हमें मैनेज करने के लिए स्पेशलिस्ट लोग चाहिए होंगे।
अ, हमारी आपके लिए बड़ी दुआएं हैं। इससे पहले कि हम अपने प्रोग्राम को ख़त्म करें, क्योंकि ये इस पे ना ख़त्म होने वाली गुफ्तगू हो सकती है, आप सब हजरात वन आफ्टर अनदर प्लीज़ जो हमारे व्यूअर्स को कोई मैसेज देना चाहें वो दे दीजिए।
मैं तो व्यूअर से यही कहूँगा कि ये एक टेस्ट टाइम है, इसमें हिम्मत ना हारें, सब्र से काम लें और चेंज एनवायरनमेंट में प्रोग्रेसिव रहें, तो you will become used to it और we will fight it out and will have a better time in future.
मेरा सबके लिए पैगाम है कि इस कोविड में पॉजिटिव रहें और जो गाइडलाइन गवर्नमेंट ने दी है उसको फॉलो करें, मास्क को पहनें जब बाहर जाएं। तो अगर आप इन चीज़ों को फॉलो करेंगे तो ये चीज़ पे हम जल्दी काबू पा सकेंगे और इंशाल्लाह आने वाले वक्त में हम ज़्यादा बेहतर ज़िंदगी गुजार सकेंगे। और बस यही है, खुश रहें हमेशा और एक दूसरे का ख्याल रखें।
जी, मेरा भी यही पैगाम है सबके लिए कि जिस तरह से गवर्नमेंट और डॉक्टर्स आपको एडवाइस कर रहे हैं, आप उस तरह उनकी बात सुनें और उस पर अमल करें और ख़ुद भी सेफ़ रहें और दूसरों को भी सेफ़ रखें। जहाँ पे भी जाते हैं मास्क पहनना कोई बुरी बात नहीं है, हैंड सैनिटाइज़र लगाना, ग्लव्स पहनना, ये आपकी प्रोटेक्शन है और दूसरे की प्रोटेक्शन है। अगर हम लोग ये सारे इन प्रोटोकॉल्स को फॉलो करेंगे तो इस बीमारी के ऊपर हम जल्दी काबू पा लेंगे और सबको इसका बेनिफिट होगा। और इंशाल्लाह जैसे ये बीमारी काबू में आ जाएगी फिर हम इंजॉय भी करेंगे। इसके लिए कहते हैं ना, आजकल जो टीवी के ऊपर बहुत मशहूर स्लोगन चलता रहता है, इससे डरना नहीं, इससे लड़ना है, ये सेम चीज़ है।
आप हजरात का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए और अपने ख्यालात का इजहार किया। Viewers, new normal is going to be normal for everybody. हम सब एक ऐसी सोसाइटी में रहते हैं जो बहुत वेल अवेयर है। आपको इस न्यू नॉर्मल के साथ एडजस्ट करने के लिए बहुत सारी जगहों के ऊपर जाके एक्सप्लोर करना पड़ेगा कि लाइफ को दोबारा से इसके अंदर कैसे एडजस्ट किया जाए। ये कोई मुश्किल बात नहीं है, इसमें सिर्फ हम लोग अपनी रूटीन के आदी होते हैं और हम उसमें से निकल के एक नई रूटीन बनाने में थोड़ी सी मुश्किलात को महसूस करते हैं। इस वक्त पूरी दुनिया में ग्लोबली एक चैलेंज है, हम सब के लिए चैलेंज है, community के लिए भी चैलेंज है। community को अपनी तरफ देखना चाहिए, थोड़ा सा सोचना चाहिए, थोड़ा सा एक्सप्लोर करें कि कौन सी पॉसिबिलिटीज़ आपके लिए इस सिचुएशन में पॉजिटिवली वर्कआउट कर सकती हैं। इन अल्फाज के साथ आज का ये प्रोग्राम देखने का बहुत शुक्रिया।